प्रिय किसान भाईयों नमस्कार आएए आपकी कपास की फसल के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारी के विशह में बात करते हैं कपास की खेती किसानों के लिए लाबदायक वबहतर कमाई का स्त्रोध बनता है पर कपास की फसल में पिंक बॉल वर्म यानी की गुलाबी सुन्डी एक घातक और खतरनाक कीट मानी जाती है जिससे फसल की गुणवत्ता और उपजपर सीधा प्रभाव पड़ता है इस कीट के वयस्क दित्लियां कपास के फूलों की रोजेट या स्क्वायर बनने वाली अवस्था में अंडे देती है जो आगे सुन्डी या लार्वा में परिवर्तित होकर फूलों और टिंडों को नश्ट कर देती है फूल की अवस्था में गुलावी सुन्डी के अंडों और लार्वा को नश्ट करना बहुत ज़रूरी है जिसके लिए आप प्रयोग कर सकते हैं ओवी साइडल कार्य प्रणाली से काम करने वाले कुछ प्रोडक्ट जैसे जे यू मिनिस्टर या इमेट का गुलावी सुन्डी का विनाशकारी प्रकोब तिंडे बनने की अवस्था में भी देखा जा सकता है क्योंकि इसके अविकसित अंडे तिंडों के अंदर प्रवेश कर कपास के रेशों को नुकसान पहुचाते हैं टिंडे बनने की अवस्था में कुलाबी सुंडी से सुरक्षा के लिए प्रयोग करें जेयू की प्रभावी कीटनाशक थायूला, टेसिजुन और सेंचुरी इनकी उल्लखित मात्रा में प्रयोग से कुलाबी सुंडी पर शीग और कारगर प्रणिनाम पाए जा सकते हैं जेयू अग्रिसाइंसेज मिट्टी मुस्कुराएगी